Hello everyone, welcome to my channel my health my kitchen में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए देखते हैं आज का मज़ेदार रेसिपी।
ये रेसिपी बनाने के लिए मैं दो पीस वाइट ब्रेड ले ली हूँ। आप ताज़ा वाइट ब्रेड लें या ब्राउन ब्रेड से भी बना सकते हैं, मगर आगे मैं दिखाऊंगी इस ब्राउन ब्रेड से थोड़ा सा कलर डार्क आता है और वाइट ब्रेड से देखने में खूबसूरत लगता है। बस इतना ही फ़र्क है, टेस्ट दोनों का सेम है। और दो पीस ब्रेड को अच्छे से बेलन से बेल लेना है। बड़ा सा कटोरी ले, ग्लास ले या कुकी कटर बड़ा सा है तो वो ले, क्योंकि एजेस को किनारे किनारे से आपको काट लेना है और बीच का जो पार्ट है वो बड़ा ही रखें, क्योंकि ये ब्रेड का पॉकेट बनेगा तो ये बहुत ही मतलब कि बड़ा साइज़ होना चाहिए। तो एजेस को भी आपको फेंकना नहीं है, इसको एक प्लेट में रखते जाएँ। नेक्स्ट वीडियो में मैं बताऊँगी कि एजेस का भी आप बिना रेसिपी का यूज कैसे कर सकते हैं। देखिए मैं दो ब्रेड और ले ली हूँ, उसको बेलन से बेल लें, फिर से दिखा रही हूँ। ऐसे करके आपको काट लेना है। मैं यहाँ पर आठ ब्रेड सा चार पीस मैं कर ली हूँ और आधा कप मैदा लें, थोड़ा सा टेस्ट के अनुसार नमक डालें। नमक डालकर एकदम हल्का हल्का पानी डालकर आप उसका घोल एकदम पतला सा तैयार कर लें, क्योंकि एक बार सारा पानी डालेंगे तो घोल बिल्कुल तैयार मतलब कि गांठ बन सकता है और फिर आपको दिक्कत हो जाएगी। तो धीरे धीरे ही पानी डालें और डालते हुए चलाते रहें और देखिए ये घोल बनकर तैयार हो गया है। तो ये ब्रेड का एक अलग तरह का रेसिपी है। तो सबसे पहले फिलिंग के लिए हम यहाँ पर एक फ्राई पैन रखे हैं, थोड़ा सा उसमें बटर है तो बटर या तेल में भी आप बना सकते हैं। थोड़ा सा मैं तेल डाली हूँ कि बटर जले ना, और दो तीन कली लहसुन का छोटे-छोटे टुकड़ों में आप काट लें और उसको अच्छे से टर्न करें। टर्न करने के बाद हल्का हल्का ब्राउन हो जाए तब मैं यहाँ पर हरी मिर्च डाल दी हूँ। अगर छोटे बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप हरी मिर्च बिल्कुल स्किप ही कर दें। और एक प्याज मोटे-मोटे टुकड़ों पर और बाकी कैप्सिकम मैं हर कलर का रेड, ऑरेंज और ग्रीन ले ली हूँ। आपके पास जो भी सब्जी है आप इसमें डाल सकते हैं। एक चीज़ मैं और बताऊंगी, आप यहाँ पे छोटे-छोटे टुकड़ों में पनीर डाल सकते हैं और आलू का भी फिलिंग बना सकते हैं। यहाँ पर मैं आज केवल सब्जी सब्जी का बना रही हूँ, तो जो भी सब्जी आपको पसंद है आप उसमें डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर देखिए थोड़ा सा प्याज ब्राउन हो गया है तो यहाँ पर पत्ता गोभी डाल दी हूँ, कॉर्न डाल दी हूँ। जो भी सब्जी घर में अवेलेबल है सारे आप डाल सकते हैं। जो बच्चों को खिलाना चाहते हैं वो भी आप डाल सकते हैं, बच्चे बहुत पसंद से खाएंगे। और यहाँ पर टेस्ट के अकॉर्डिंग उसमें नमक डाल दीजिए। छोटे मोटे पार्टी में भी ये रेसिपी बहुत ही मतलब कि अच्छा लगेगा और सबको बहुत ही स्टार्टर में अच्छा लगता भी है और बच्चे मांग मांग कर या बड़े सभी खाएंगे। यहाँ पर मैं थोड़ा सा चिल्ली पाउडर डाल दी हूँ मिर्ची का। और एक चीज़, अगर आपके पास पास्ता मसाला है तो कोई चीज़ डालने की ज़रूरत नहीं है, आप पास्ता मसाला डालें, बहुत चटाके का ये फीलिंग बनेगा, चटपटा। और मतलब कि अमेजिंग टेस्ट है इसका। तो आप ये पास्ता मसाला है तो डालें, नहीं तो ऑरेगनो डाल दें और थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर डाल दें। मिर्ची के पाउडर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें और चीज़ मैं डाल दी हूँ थोड़ा सा, अगर चीज़ आपको पसंद है तो डालें, नहीं तो ऑप्शनल है। पनीर डाल दें, आलू का भी फिलिंग बना सकते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा और तीखापन बनाने के लिए मैं काली मिर्च पाउडर डाल दी हूँ और ये आपका लीजिए फिलिंग तैयार है। अब इसको ज़्यादा नहीं फ्राई करना है। यहाँ पर देखिए घोल भी तैयार है, ब्रेड भी तैयार है और ब्रेड क्रम्ब ज़रूर लीजिए, बिना ब्रेड क्रम्ब का ये बनेगा नहीं। और इसको हल्का सा हाथ से डिप करना है, ज़्यादा नहीं आपको उसमें डालना है क्योंकि ब्रेड टूट जा टूटने लगता है तो फिर आपका रेसिपी अच्छा नहीं बनेगा। और इस इस तरह से डालकर आपको हाथ को धो लेना है और पोंछ लेना है, क्योंकि उसमें अगर आपका लिक्विड का घोल जाएगा तो ब्रेड क्रम्ब गुठली गुठली जैसा हो जाता है। तो इस तरह से घुमाते हुए चारों तरफ से आप उसको मैं ब्रेड क्रम्ब लगा दें ताकि वो पैक हो जाए और बिल्कुल अब नहीं खुलेगा वो। और एकदम आप देखिए यहाँ पर मैं गैस पे तेल गरम होने के लिए रख दी हूँ और तेल एकदम लो मीडियम पे गैस को कर देना है। उसके बाद आप डालिए तेल को बहुत हॉट और बहुत मतलब धुआँ जैसा गरम बिल्कुल नहीं करना है क्योंकि वो तुरंत जल जाएगा और लो रखेंगे तो बहुत ही तेल पीने लगेगा। तो दोनों कंडीशन को देखते हुए लो मीडियम पर आपको गैस को रखना है। और उसके बाद देखिए थोड़ा थोड़ा तेल डालकर उसको अच्छे से आप एक आधा मिनट तक उसको तलें। तलने के बाद थोड़ी देर में आप उसको टर्न करें। पलटने के बाद देखिए ये धीरे धीरे दोनों तरफ से सिकेगा, तलेगा और ये फूलते जाएगा। देखिए कचौड़ी की तरह ये थोड़ी देर में फूल जाएगा। उलट पलट करके एकदम ब्राउन आपको आ, सेक लेना है। और ये देखिए तल गया है। अब इसे आप निकाल दीजिए, जब बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। और ब्राउन ब्रेड का भी मैं आगे दिखाऊंगी कि ब्राउन ब्रेड का भी कलर कैसा आ रहा है, वो मैं दिखाऊंगी बनाकर आपको लास्ट में। तो ये इस तरह से आपको सारा मतलब कि तल लेना है। अगर आप हैंडल कर सकते हैं तो दो दो भी आप एक साथ डाल सकते हैं। तो ये देखिए फिर से मैं हल्का सा आप डिप करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं डिप करना है। घोल भी आप देख लीजिए एकदम पतला है, इसी तरह का घोल बनाना है और डालना है। हाथ को आप टिश्यू पेपर में पोंछ लें, फिर उसके बाद लगाएं। और ये देखिए दोबारा मैं तलकर सारा रेडी कर ली हूँ। अब चलते हैं, एक मैं सॉस बनाऊंगी और ये है यहाँ पर टमाटो केचप जो मार्केट का है और उसी में अगर व्हिपिंग क्रीम है आपके पास तो एक डेढ़ चम्मच आप डाल दें। इसका टेस्ट अलग ही लेवल का है, एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई करें। और नहीं तो आप मेयोनीज भी यूज कर सकते हैं और नहीं तो धनिया का पत्ते का गाढ़ा चटनी बनाकर आप उसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए कलर थोड़ा ज़्यादा वाइट लग रहा था तो मैं फिर से सॉस को डाली हूँ और अच्छे से उसको मिक्स कर लीजिए। अच्छे से मिक्स करें और ये कचौड़ी देखिए तल गया है। और अब मैं इसको तेज़ नाइफ से आप काटें और फट से ये कट जाता है, कोई दिक्कत नहीं होता है। और अभी ये गरम गरम है क्योंकि मुझे रिकॉर्डिंग करना होता है तो मैं चाहती हूँ कि जल्दी से अपना सब कर लूँ क्योंकि बच्चे इंतज़ार करते हैं खाने के लिए। और ये देखिए खुल गया है, पॉकेट एकदम बंद कर रेडी हो गया है। अब इसमें आपको जो सॉस मैं बनाई हूँ उसको अंदर से अच्छे से लगा लेना है एक कोटिंग। और जो फीलिंग करना है, जो रेडी है, सब कुछ तो रेडी है। मैं यहाँ पर लेट्यूस मेरे पास आज नहीं था तो मैं पत्ता गोभी को अच्छे से गर्म पानी में डालकर धोकर वॉश करके छोटे छोटे लंबे लंबे काट ली हूँ, क्योंकि ग्रीन ग्रीन देखने में भी अच्छा लगता है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इस तरह से देखिए एकदम पॉकेट बनकर रेडी हो गया है। अब इसमें मैं थोड़ा सा पत्ता गोभी का पत्ता लगाऊँगी और फिलिंग को भर दूँगी। अच्छे से फिलिंग को आप भरिएगा पूरे दबा दबा के, क्योंकि जितना सब्जी रहेगा उतना ही ये टेस्टी भी लगेगा और इसका टेस्ट एकदम अलग लेवल पर है, एकदम बहुत ही टेस्टी है। और छोटे मोटे अगर आप पार्टी करते हैं, गेट टुगेदर करते हैं, कोई मेहमान आते हैं, स्टार्टर में आपको कुछ देना है तो ये आप बनाकर रख सकते हैं। बहुत देर तक क्रिस्पी भी रहता है और बहुत ही खाने में एक अलग तरह का भी टेस्ट है। तो इस तरह से आप अपना ट्राई कर सकते हैं। और देखिए मैं फिर से पॉकेट बना रही हूँ। इसके ऊपर से आप पॉकेट जब फिलिंग हो जाए तो आप उसके ऊपर से मेयोनीज़ लगा सकते हैं, टमाटो सॉस लगा सकते हैं हल्का सा, और या तो फिर आप ग्रीन चटनी भी लगा सकते हैं। मैं आज बिल्कुल सादा ही ऐसे ही रखी हूँ क्योंकि अंदर काफ़ी अच्छा सॉस लगा हुआ है तो खाने पर बहुत ही टेस्टी था। तो इस तरह से आप एकदम उसको अच्छे से भरें और सब्जी सब्जी भरे, या आलू का भी फिलिंग बना सकते हैं आप और पनीर का भी बना सकते हैं। तो इस तरह से देखिए सारे मैं पॉकेट बनाकर फिल करके रेडी कर ली हूँ। नेक्स्ट डे मॉर्निंग बच्चे तो ऐसे ही बनाते बनाते लेकर चले गए खाने के लिए। नेक्स्ट डे जब थोड़ा सा फीलिंग बचा था मेरे पास तो बच्चे का डिमांड हुआ कि भाई मेरे को और बना के दो। और ये मैं देखिए ब्राउन ब्रेड का बनाई हूँ, बस कलर डिफरेंस हुआ है, टेस्ट बहुत ही अच्छा है। तो आप ब्राउन ब्रेड का भी बना सकते हैं। तो ये टिफ़िन में पैक हो रहा है और ये जाएगा, बेटा भी लेकर चला गया है और ये भी जाएगा ब्रेकफास्ट में, और लंच अलग मैं दे रही हूँ। तो दोस्तों अगर मेरा वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें, शेयर करें।